प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। आज है 22 अप्रैल 2020। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स के बारे में। आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं Himachal Pradesh Current Affairs से। पहला प्रश्न है, मजदूरों को लॉकडाउन के दौरान पर्याप्त राशन उपलब्ध न होने के कारण शिमला शहरी क्षेत्र में एसडीएम नीरज चांदना के कार्यालय के बाहर कौन विधायक धरना देने बैठ गए? तो उनका नाम है राकेश सिंघा और एक कम्युनिस्ट पार्टी से संबंध रखते हैं, काफ़ी तेज तरार विधायक है और एकमात्र विधायक है उस दल के, ठीक है। तो इन्हें ऐसा लगा कि जो मजदूर है शिमला के क्षेत्र में उन्हें पर्याप्त मात्रा में इस संकट की घड़ी में राशन नहीं पहुंचाया जा रहा है, तो वहीं पे धरने पे बैठ के और वहीं पे उन्होंने रात बिताई। जबकि कुछ ही देर बाद जो विपक्ष के नेता है आ, मुकेश अग्निहोत्री जी, वो भी वहाँ पे पहुँच गए, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा इनका यहाँ पे तीखा रुख देखने को मिला कि मजदूरों की अनदेखी नहीं करनी चाहिए। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों को कोरोना वायरस से लड़ने के कारण मृत्यु होने पर कितनी राशि दी जाएगी? तो देखिए 50 करोड़ रुपए का यहाँ पे प्रावधान सरकार की तरफ से किया, काफ़ी अच्छा और सराहनीय कदम सरकार का है कहा जा सकता है। हिमाचल प्रदेश के किस बॉक्सिंग खिलाड़ी का चयन ओलंपिक के लिए हुआ है? तो इनका नाम है आशीष चौधरी और याद रखिएगा इनका जो संबंध है सुंदरनगर जिला मंडी से है। आजकल सुर्खियों में है कि उनके घर के अंदर ही प्रैक्टिस कर रहे हैं। टोक्यो ओलंपिक के लिए इनका चयन हुआ था लेकिन अभी गेम स्थगित हो गई है, तो इनको और भी ज़्यादा समय यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए मिल गया है। हिमाचल प्रदेश के किस जिला में किस जिला को औद्योगिक हब के नाम से जाना जाता है? तो इस जिला का नाम है सोलन, आपने सुना होगा। बद्दी यहाँ पे एक स्थान है जहाँ पे बहुत ज़्यादा करीब 48 कंपनियाँ वहाँ पे मेडिसिन्स बना रही है, ठीक है, जो कि मलेरिया की दवाई है, ठीक है, और उसका कोरोना वायरस लड़ने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से आपको मैं बता दूं कि ये वर्तमान समय में बहुत सुर्खियों में है। यदि हम इस इंडस्ट्रियल हब की बात करें तो यहाँ से हो सकता है किसी न किसी परीक्षा में कोई ना कोई प्रश्न निकल के आए। आगे डिस्कशन करेंगे national and world current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने फॉल्कन 9 रॉकेट के साथ अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मानव मिशन लॉन्च करने की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर होगा नासा, यानी National Aeronautics and Space Administration. This is very important question students, मैं आपको बता दूं एक बार ऐसा ही प्रश्न एक आईएएस की परीक्षा में भी पूछा गया था, नासा ने उस टाइम रिसेंटली घोषणा की गई थी, ठीक है, तो ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय द्वारा मनरेगा मजदूरों की दिहाड़ी कितनी बढ़ाई गई है? तो 20 रुपए यहाँ पे बढ़ाने की घोषणा की गई है। और याद रखिएगा जो ये मनरेगा है, महात्मा गांधी रूरल गारंटी गारंटी योजना जो सरकार की तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाती है। देखिए इसका जो आयोजन किया जाता है किसके द्वारा? केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा इसका संचालन किया जाता है, याद रखिएगा।
मैटरहॉर्न पर्वत कहाँ पर स्थित है? सबसे पहले समझ लीजिए कि मैटरहॉर्न पर्वत सुर्खियों में क्यों है। ये जो मैटरहॉर्न पर्वत है इसी पे एक पर्वत श्रृंखला है जिसे अल्प्स पर्वत के नाम से जाना जाता है। ये एक ऐसी पर्वत श्रृंखला है जहाँ पर बहुत ही कम देशों के जो नेशनल फ्लैग है उसे वहाँ पे आ, लेजर लाइट के माध्यम से फहराया जाता है। तो भारत भी इसमें वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो कोरोना से लड़ने के लिए काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। तो इस पर्वत पर भारत का झंडा वहाँ पे और लेजर लाइट के जरिए दर्शाया गया, इसी कारण सुर्खियों में है। तो यहाँ से प्रश्न आने की संभावना बहुत ज़्यादा बनी हुई है। आपसे भी पूछा जा सकता है कि जो एल्प्स पर सर्वोच्च शिखर है ये कहाँ पर है। तो याद रखिएगा दो, दो यूरोपीय देश है, स्विट्जरलैंड और इटली के बीच में इसका क्षेत्र फैला हुआ है। और जो इसकी मैटरहॉर्न पर्वत है, जो इसकी ऊंचाई है चार हज़ार चार सौ अठहत्तर मीटर है, इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। मालदीव के राष्ट्रपति है तो इनका नाम है इब्राहिम सोलिया। आगे बात करेंगे अफगानिस्तान के राष्ट्रपति है अशरफ गनी। दोनों सुर्खियों में क्यों है, मैं आपको बता दूं दोनों देश भारत के काफ़ी मित्र देश है। लेकिन विशेष तौर से बात करें मालदीव की, तो मालदीव की जो अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी मानी जाती है तो पर्यटन क्षेत्र माना जाता है। तो आजकल देखिए आप लोग कोरोना वायरस के कारण पर्यटन इंडस्ट्री तो बिल्कुल डिक्लाइन में चली गई है। तो यहाँ पे जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा उनको कहा गया है कि हमारा देश हर तरह की यथासंभव सहायता करने के लिए आपके लिए तैयार है। दूसरे देश की बात करें तो अफगानिस्तान आतंकवाद से जूझ रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो इनकी भी हालात अच्छे नहीं है। तो नरेंद्र मोदी जी ने इनको भी आश्वासन दिया है कि आप दोनों राष्ट्र हमारे मित्र राष्ट्र है, तो यहाँ पर जितनी भी यथासंभव सहायता होगी तो हम पहुँचाने की कोशिश करेंगे। तो दोनों राष्ट्रपतियों के नाम आपने याद रखने हैं। उत्तर प्रदेश की आबादी कितनी है? काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में हम बात करें पिछले कल के समाचार पत्रों में तो यही खबर देखने को मिली। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी याद रखिएगा तीस लाख के आसपास है। क्यों है? क्योंकि जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है उनको पितृशोक पड़ा था, लेकिन उनके अंतिम संस्कार में भी नहीं जा सके। तो उन्होंने कहा था कि मैं आदित्य योगीनाथ जी की बात की जा रही है, उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश की तेईस लाख जनता का दायित्व तो मेरे ऊपर है, तो मैं इस तरह की लॉकडाउन की परिस्थितियों को छोड़ के नहीं जा सकता। काफ़ी सुर्खियों में था, तो याद रखिएगा काफ़ी पॉपुलेटेड है उत्तर प्रदेश हमारी कंट्री की बात की जाए। Next one is most important question, team mask force. देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, टीम मास्क फोर्स नामक अभियान भारत के किस खेल महासंघ द्वारा शुरू किया गया है? तो इसे शुरू किया गया है बीसीसीआई के द्वारा। इसकी फुल फॉर्म में याद रखिएगा board of control for cricket in India. और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है वो सौरभ गांगुली है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अजंता की कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में ही फैली हुई है? माफ कीजिएगा, यहाँ पे उत्तर मैंने आपको पहले बता दिया। आपको बताना था कि भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी है जो कि केवल एक राज्य में ही फैली हुई, तो इसका नाम है अजंता पर्वत श्रेणी।
वैश्विक rating agency Standards and Poor's के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की विकास दर कितनी रहेगी? तो यहाँ पे इसका उत्तर दर्शाया जा रहा है एक दशमलव आठ प्रतिशत। देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको बात करूं, वर्तमान में जो हमारी इकोनॉमी थी कोरोना के वायरस से पहले तो तीन ट्रिलियन के आसपास थी और हमारी गवर्नमेंट ने इकोनॉमिक सर्वे बजट में बहुत बेहतरीन आंकड़े और उसके साथ में एक रूपरेखा निर्धारित की थी कि 2024-25 में हम पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी को बना लेंगे। लेकिन अभी हम जितनी भी रेटिंग एजेंसी ये सब की बात करें, कंक्लूजन निकालें, तो यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है, यदि एट प्रेजेंट की हम बात करें कि भारत और चीन ही ऐसे दो देश होंगे पूरी दुनिया में जो कि अपनी अर्थव्यवस्था को मतलब बचा लेंगे। हो सकता है जैसे हमारी तीन ट्रिलियन की इकॉनमी है, ठीक है, तो यहाँ पे यदि हमने विकास दर जीरो परसेंट भी रहती है तब भी हमें क्या करना पड़ेगा, अपनी इकॉनमी को तीन ट्रिलियन तक उसे बचा के रखना पड़ेगा, तभी माइनस ज़्यादा वहीं से इकोनॉमी का जो भी आगे रहेगा वो देखने को मिलेगा। तो ये फैक्ट आपने अपने दिमाग में याद रखना है। स्टूडेंट्स, आपको बता दें हमारी टीम द्वारा काफ़ी बेहतरीन किताब बनाई गई है, हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन, ये हार्ड कॉपी की फॉर्म में है। सोमवार और वीरवार को हम इसकी रजिस्ट्री करते हैं ताकि आपकी पढ़ाई बाधित ना हो, आपके घर ये इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से पहुँच जाती है। इस किताब को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहले पार्ट में आपको मिलता है हिमाचल प्रदेश का संक्षिप्त जिला पर व्यक्ति विशेष सिंगल लाइनर के फॉर्म में क्वेश्चंस, उसके बाद डिपार्टमेंट्स की बहुत ही बहुमूल्य इन्फॉर्मेशन। किताब के सेकंड पार्ट में आपको क्लर्क से लेकर एचएस तक की परीक्षाओं के ओल्ड क्वेश्चन पेपर इस किताब में उपलब्ध करवाया गया है। वो इसलिए डाले गए हैं ताकि जब आप उन ओल्ड क्वेश्चन पेपर को पढ़ते हो तो आपको पता चल जाता है कि किस तरह के प्रश्न विभिन्न तरह की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और इस किताब का जो आपने पार्ट वन पढ़ा है वो कितना आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, कितने प्रश्न वहाँ पर उसमें से पूछे गए हैं। तो इस किताब का आप मूल्यांकन भी खुद ही कर लेते हैं, तब आपको समझ आता है कि ये किताब आपके लिए कितनी महत्वपूर्ण है। तो आप इस किताब को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा हमारी टीम के द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री तैयार की गई है जो कि वेबसाइट पर उपलब्ध है, आप इसका भी लाभ उठा सकते हो। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.